दोस्तों, आप लोग पिछले कई दिनों से इन सारे न्यूज़ से रूबरू तो हो ही रहे होंगे। दोस्तों, कनाडा के इंडिजिनस स्कूल से आए दिन ग्रेव्स मिल रहे हैं। एक्सपर्ट्स तो यहाँ तक अनुमान लगा रहे हैं कि कनाडा में यदि ढंग से ढूंढा जाए, टटोला जाए तो 4000 से 10000 तक ऐसे कब्र आने वाले दिनों में मिल सकते हैं। दोस्तों, अब तक यदि हम देखें तो 28 मई 2021 से अब तक, यानी जून के अंत तक, यानी कि लगभग एक महीने में नौ सौ छियासठ, नाइन सिक्सटी सिक्स से भी ज़्यादा unmarked graves in school compounds में मिल चुके हैं। ये ग्रेव्स मिलने का सिलसिला शुरू होता है 28 मई को, जब कैमलॉप्स इंडिजिनस स्कूल में 215 इंडिजिनस बच्चों के कब्र मिलते हैं। उसके बाद जून 4 को ब्रैंडन से 104 इंडिजिनस बच्चों के कब्र मिलते हैं एंड फाइनली जून 25 को मैरीवल से 751 ग्रेव्स मिलते हैं, जिनमें मुख्यतः ग्रेव्स तो बच्चों के थे पर कुछ ग्रेव्स एडल्ट्स के भी थे। दोस्तों, ये सारे ग्रेव्स अनमार्क्ड हैं, मानो जैसे इन्हें चुपचाप दफना दिया गया हो या इनकी मौत के पीछे कोई कंसर्न भी नहीं शो किया गया हो। दोस्तों, यहां पर सवाल उठता है, ये ग्रेव्स आए कहां से? कैसे कनाडा से हजारों इंडिजिनस बच्चे स्कूल तो आए पढ़ने के लिए, लेकिन कभी वापस घर नहीं जा सके। इन्हीं को आज Missing Children के नाम से भी जाना जाता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ updates मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर यदि आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं उनकी टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। दोस्तों, Unacademy में हमारे साथ इंडिया के Best Educators जुड़े हुए हैं, आप जैसा स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों हम रिपोर्ट एंड विन प्रोग्राम भी रन कर रहे हैं, जिसके तहत यदि आपको लगता है एज ए लर्नर किसी एजुकेटर ने कोई बात ऐसी कही हो जो फैक्चुअली इनकरेक्ट है तो आप उसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं। इसके सिवा कोई ऐसी बात जो कि लगता है कि एक एजुकेटर को नहीं कहनी चाहिए थी तो वो बात भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं, जो कि हो सकता है भड़काऊ हो या कुछ ऐसी बात हो जो उसे नहीं कहनी है। तो यूट्यूब के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे देखेंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा जहां पर आप ये रिपोर्ट कर सकते हैं।
दोस्तों, इन Missing Children की कहानी को समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा नॉर्थ अमेरिका के इतिहास में। दोस्तों, कनाडा में यूरोपियंस के आगमन के पहले कई indigenous people, जिन्हें एबोरिजिनल्स भी कहा जाता है, वो रहा करते थे। दोस्तों, ये मुख्यतः इन्यूट्स या फिर मेती ट्राइब के हुआ करते थे। दोस्तों, इनकी अपनी सिविलाइजेशन थी और अपना कल्चर एवं अपना लैंग्वेज भी था।
किंतु दोस्तों वक्त का पहिया घूमता है और लगभग 1500 सीई ऑनवर्ड्स यूरोपियन कॉलोनाइजेशन यहां पर शुरू हो जाता है। दोस्तों 1867 आते आते कनाडा ब्रिटिश डोमिनियन बन जाता है और उसके साथ शुरू हो जाता है प्रोग्राम ऑफ एसिमिलेशन, जिसके तहत indigenous people को इंडोक्ट्रिनेट किया जाता है कि वो कैसे यूरो कैनेडियन, इसके अलावा क्रिश्चियन वे ऑफ लाइफ को एडॉप्ट कर लें। इसके लिए मित्रों 1883 में Canadian prime minister John MacDonald indigenous population के लिए रेसिडेंशियल स्कूल सेटअप करते हैं। दोस्तों धीरे धीरे ऐसे 100 से भी ज्यादा रेसिडेंशियल स्कूल कनाडा भर में सेटअप हो जाते हैं। इन स्कूल्स में इंडिजिनस बच्चों को जबरदस्ती अपने माता-पिता और अपने परिवार से दूर करके भर्ती करवाया जाता था। किंतु दोस्तों ये स्कूल्स हेविली अंडर फंडेड थे और इस वजह से ये चर्च के डोनेशंस पर निर्भर करने लगते हैं। दोस्तों लगभग तीन चौथाई ये स्कूल अगर आप देखें तो उनकी तीन चौथाई हिस्सा रोमन कैथोलिक मिशनरी कॉन्ग्रीगेशंस के द्वारा रन किया जाता था और बाकी के एक चौथाई स्कूल प्रोटेस्टेंट डिनोमिनेटेड चर्चेस के द्वारा रन किए जाते थे। दोस्तों इन स्कूल्स में पैसों की किल्लत की वजह से बच्चों से काम भी करवाया जाता था। इन स्कूल्स में पशुपालन, खेती करना, कपड़े बनाना जैसे इत्यादि काम बच्चों से करवाए जाते थे और तो और इन बच्चों के साथ अमानवीय बर्ताव भी किया जाता था। अपने परिवार से इतने कम उम्र में जबरदस्ती बिछड़ने का दर्द कम था क्या, जो इन पर physical torture, emotional abuse, sexual abuse भी किया जाता था। दोस्तों इसके सिवा इन स्कूल्स में यदि कोई बच्चे अपनी इंडिजिनस भाषा का प्रयोग करते अथवा वो अपने किसी कल्चरल प्रैक्टिस को सेलिब्रेट करते तो भी उन्हें फिजिकल अब्यूज को झेलना पड़ता। दोस्तों इन रेसिडेंशियल स्कूल्स में अनसैनिटरी लिविंग कंडीशंस भी थे, जहां डिजीज और एक्सीडेंट्स बहुत कॉमन हुआ करते थे। इनमें आए दिन बच्चों की जान भी चली जाया करती। दोस्तों इन स्कूल्स में जिन स्टूडेंट्स की मौत हो जाया करती थी उनके पार्थिव शरीर को भी वापस घर नहीं भेजा जाया जाता था, बल्कि उनके शरीर को स्कूल के ही परिसर में गाड़ दिया जाता था। आज दोस्तों यही मुर्दे कब्र से निकलकर अपनी दुख भरी दास्तां दुनिया को बयान कर रहे हैं। जो भी है दोस्तों, 1996 में कनाडा में रेसिडेंशियल स्कूल बैन कर दिए जाते हैं और 2008 में कैनेडियन गवर्नमेंट इंडिजिनस बच्चों पर किए गए अत्याचार के लिए खुद को जिम्मेदार ठहराते हुए एक फॉर्मल एपोलॉजी भी इशू करती है। दोस्तों अब तक 80,000 से भी ज्यादा फॉर्मर स्टूडेंट्स को कैनेडियन सरकार लगभग 5 बिलियन कैनेडियन डॉलर का कॉम्पनसेशन प्रोवाइड कर चुकी है।
इसके सिवा एक Canadian truth and reconciliation commission का भी गठन किया जाया जा चुका है। उसने इन इंडिजिनस स्कूल को एक कल्चरल जेनोसाइड का टूल डेजिग्नेट किया है। दोस्तों, इन स्कूल्स में डेढ़ लाख से भी ज्यादा बच्चे पढ़े हैं और Canadian truth and reconciliation commission ने 2015 तक इक्यावन सौ या फिर 4100 से भी ज्यादा स्टूडेंट्स की डेथ रिपोर्ट की है। दोस्तों, ये बच्चे जो कभी अपना घर वापस नहीं लौट पाए, उनको कनाडा में Missing Children कहा जाता है। दोस्तों, कैनेडियन पीएम जस्टिन ट्रूडो ने इस घटना को एक ट्रेजिक कॉलोनियल हिस्ट्री कहा है और शर्मिंदगी भी जताई है। इसके अलावा उन्होंने पोप फ्रांसिस से भी दरखास्त की है कि वो भी इस कल्चरल जेनोसाइड के लिए अपोलॉजी इशू करें, क्योंकि अंततः तीन चौथाई से भी ज्यादा स्कूल्स कैथोलिक चर्चेस के द्वारा ही रन किए जाते थे। दोस्तों, कनाडा इन ग्रेव साइट्स को प्रिजर्व करेगी as part of their colonial history and cultural genocide committed by them. इसके अलावा अन्य अनमार्क्ड ग्रेव साइट्स को भी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार्स के द्वारा ढूंढा जाया जाएगा और इनके मिलने पर उम्मीद है उन्हें भी एक आखिरी विदाई, एक आखिरी आंसू जिसके वो हकदार थे, वो अदा किया जाएगा।
बाकी दोस्तों जब भी Unacademy पर आए यूसी कोड KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी डायरेक्टली मेरे द्वारा, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में मिलती है। तो दोस्तों जब आप KC10 कोड का यूज करते हैं, भले आप प्लस सब्सक्रिप्शन लें, यदि एक साल या उससे अधिक की सब्सक्रिप्शन लें तो भी आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी। दोस्तों इस वक्त हम most comprehensive UPSC test series भी रन कर रहे हैं, जिसके तहत दोस्तों आप अगर देखें तो हम आपको 80 टेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, 50 प्रीलिम्स टेस्ट हैं, 30 मेंस टेस्ट हैं। तो दोस्तों इन टेस्ट की बात अगर हम करें तो प्लस सब्सक्रिप्शन में भी ये 30 मेंस टेस्ट आपको मिलेंगे और आपकी कॉपीज इवैल्यूएट भी की जाएंगी अगर आप टाइम बाउंड मैनर में इसको सबमिट करें। तो दोस्तों 30,000 की जो जिसकी कॉस्ट है ये आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही है, बस अभी 30 जून तक आपको ये कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही है, प्लस जीएस के plus subscription, iconic subscription, GS optional combo, यदि आप कोई भी सब्सक्रिप्शन एक साल या उससे अधिक का लेते हैं उसमें एक जीएस होना चाहिए। इसके सिवा दोस्तों आप अगर देखें तो महा सब्सक्रिप्शन ऑफर हम रन कर रहे हैं, जून तक ही रन हो रहा है, तो एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन भी मिल रही है, जीएस ऑप्शनल कॉम्बो भी हम दे रहे हैं आपको, जिसमें कॉम्बो में 25% डिस्काउंट है, रेफरल कोड जैसे यूज करेंगे KC10 एडिशनल 10% डिस्काउंट मिलेगा। इसके सिवा दोस्तों यूपीएससी ड्रीम अगर आप देखें तो उसको हम चेज करने के लिए आपको लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं एंड फिजिकल बुक्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं एक साल की सब्सक्रिप्शन के साथ। तो ये सारी चीजें कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ये बुक्स आपको हिंदी या इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपके अनुसार उपलब्ध हो जाएंगे।
तो दोस्तों इसके सिवा अगर आप दो साल या उससे अधिक का आइकनिक सब्सक्रिप्शन ले तो आपको डायरेक्टली मेंटरशिप भी मिलेगी, जैसा आप देख सकते हैं, जिसमें weekly one on one personal mentoring होगी इनके द्वारा। ये तीस जून तक ही ऑफर है, उसके बाद नहीं रन होगा। इसके सिवा दोस्तों आपको कॉस्ट बता दूं, प्लस सब्सक्रिप्शन की दो साल की कॉस्ट है चौसठ हजार आठ सौ रुपए after using the code K C one zero. Iconic subscription की दो साल की कॉस्ट है दोस्तों एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए, that is after using the code K C one zero. And साथ साथ दोस्तों अगर आप सिर्फ ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो वो भी अवेलेबल है, तो उसकी एक साल की कॉस्ट है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए after using the code K C one zero. तीस जून से नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं, आप जैसा स्क्रीन पर देख सकते हैं बहुत सारे नए बैचेस रन कर रहे हैं, तो इसका हिस्सा बने, टाइमली जल्दी से जाएं और इन बैचेस का हिस्सा बने। फ्री टेस्ट सीरीज भी दोस्तों हम रन कर रहे हैं, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें और इन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें। Unacademy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट भी रन हो रहा है दोस्तों, तो उसका हिस्सा बने using the code K C one zero. Thank you so much for joining, have a great day.